हेलो नमस्कार, कैसा है मेरा यूट्यूब परिवार। अब बैंक आपके कैंसल चेक पे कभी भी सेक्शन 138 के तहत कोई भी कंप्लेन रजिस्टर नहीं करा पाएगा। बहुत सारे लोगों को ये मन में सवाल होता है कि जब हम लोन लेते हैं तो बैंक को एक कैंसल चेक देते हैं या बहुत सारे लोगों ने चेक दे रखा होगा, तो उनके मन में सवाल आता है क्या हमारे बैंक जिनसे हमने लोन ले रखा है वो हम पे सेक्शन 138 का केस कर सकते हैं या नहीं कर सकते। सर इसके बारे में बताइए। बहुत सारे कंप्लेंट्स आ रहे थे, बहुत सारे क्वेरीज आ रहे थे कि सेक्शन 138 के बारे में और हमारे चेक के बारे में बताइए। क्या बैंक आने वाले दिनों में जो चेक बाउंसिंग का केस है, जिसको साधारण बोलचाल की भाषा में चेक बाउंसिंग का केस बोलते हैं, इस पर क्या बोल रहा है और इसमें हम लोग कैसे बच सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, हम आपको जितने भी कन्फ्यूजन है उसको सारे को ख़त्म कर देंगे। आपका अगर कोई भी चेक बैंक के पास है तो उस पर बैंक क्या एक्शन ले सकता है, इसके बारे में हम लोग पूरी जानकारी देंगे। आज के वीडियो में तीन टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे। अगर आपने किसी बैंक को चेक दे रखा है या आपने किसी बैंक के साथ नेच या ई सी एस मैंडेट है आपका, या आपका कैंसिल चेक दे रखा है, तो तीनों सिनारियों में बैंक क्या एक्शन लेता है, इससे आपको घबराना चाहिए नहीं घबराना चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। मेरा नाम साकेत है, आप मेरे यूट्यूब चैनल Heatme05 पे इस वीडियो को देख रहे हो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आपके पास पैसे हैं तो मैं हमेशा बोलता हूं कि बैंक को पैसे दे दीजिए, क्योंकि बैंक आपके सिविल को इतना ख़राब कर देता है कि भविष्य में अगर आप लोन लेने के बारे में सोच भी रहे हो तो आप नहीं, आपके बच्चे भी लोन लेने में उनको परेशानी आएगी, क्योंकि सिविल बहुत ही ज़्यादा ये लोग बैंक वाले ख़राब कर देते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है कि जब कोई भी आम इंसान जब लोन लेने जाता है तो उस समय बैंक के लगभग सभी टर्म्स एंड कंडीशन को मानता है, क्योंकि उनके मन में ये कभी नहीं होता है कि हम लोन के बारे में जानें, हम लोन के बारे में समझें। अगर हम लोग लोन नहीं, देखिए मेरा मानना है कि जब भी आप लोन लेते हो तो लोन लेने के बाद फ़ायदे कितने हैं उससे ज़्यादा आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि लोन लेने के बाद नुकसान कितने हैं। हम ऐसे कितने तरीकों से फंस सकते हैं लोन लेने के बाद अगर हम लोग लोन पे ना करें तो। पर मेरा मानना है कि लगभग इस बात में किसी की कोई दिलचस्पी नहीं होती है। उनके मन में सिर्फ एक ख्याल चल रहा होता है कि किसी भी तरह हमें लोन मिल जाए। और आरबीआई भी ये कहता है कि बहुत कम कोशिश किया जाए कि लोगों के ऊपर सेक्शन 138 के तहत कंप्लेन रजिस्टर कराया जाए। ज़्यादातर लोगों को इसमें राहत मिलनी चाहिए, तो राहत कब मिलती है, कब कंप्लेन रजिस्टर करा दिया जाता है और इसकी सज़ा के बारे में भी पूरी डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले जानिए, अगर आपने किसी भी बैंक एनबीएफसी कंपनी को साइन चेक, जिसको कैंसल चेक भी बोलते हैं, अगर कैंसल चेक दिया हुआ है तो उसका इस्तेमाल बैंक कभी भी सेक्शन 138 की तरह चेक बाउंसिंग में नहीं कर सकती। ये जो साइन चेक, कैंसल चेक जो होता है, ये बेसिकली केवाईसी के तौर पे काम किया जाता है, जिसमें हमें कस्टमर की जानकारी मिलती है। और क्या जानकारी मिलती है?
उनके आईएफएससी कोड के बारे में, ब्रांच के बारे में, अकाउंट नंबर के बारे में, किसके नाम पे अकाउंट है, इसके बारे में। इसका इस्तेमाल यहाँ पर चेक बाउंस कराने में नहीं किया जा सकता है। और इसको समझिए कि चेक बाउंस होता कैसे है। आपने किसी कस्टमर को एक पेपर पे एक अमाउंट लिख के दिया, चेक क्या है? ये एक पेपर है जो आप किसी को देते हैं, जिस भरोसे पे अगर आपने पैसे लिए हैं, चाहे उनके साथ कोई सर्विस है आपका, तो उसने दिया, वो अपने बैंक में डिपॉजिट करता है और पैसे विड्रॉल कर लेता है। पर वो चेक में जो आपने दिया है और आपके बैंक खाते में पैसे नहीं है तो वो बाउंस हो जाता है। तो कहने का मतलब है कि ऐसा प्रॉमिस जो आप उस कस्टमर को कर रहे हो कि इस पैसे को आप बैंक से विड्रॉल कर सकते हो, पर जब हम लोग लोन लेते हैं तो ऐसा कोई भी प्रॉमिस नहीं करते हैं, हम लोग उनको कैंसल चेक देते हैं। तो कैंसल चेक का इस्तेमाल कभी भी चेक बाउंसिंग के लिए नहीं किया जा सकता। हालांकि जब बहुत बार लोन लेते हैं तो लोग यहाँ पे चेक देते हैं, साइन चेक देते हैं जो कैंसल नहीं होता है। इसका इस्तेमाल बैंक अक्सर यहाँ पे अमाउंट फिल कर देता है। जब आप लोन पे नहीं कर पाते हैं तो वो बढ़ा चढ़ा के अमाउंट को यहाँ पे रजिस्टर कर देता है और जिसको बाउंस करा के आप पे सेक्शन 138 का केस रजिस्टर कर सकता है। और यहाँ पे जो दूसरी चीज़ होती है, यहाँ पे बहुत बार ही देखा होगा कि अब तो चेक नहीं लगता, अब यहाँ पे चेक की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि बैंक, एनबीएफसी कंपनी जितने भी ईएमआईज होते हैं ऑनलाइन मोड पे डिडक्ट कर लेते हैं, जिसको ईसीएस बोलते हैं और नैच भी बोलते हैं आज के डेट में। इसमें क्या होता है कि आपका जितने महीनों के लिए आपने लोन ले रखा है, कुछ प्रोडक्ट में बात करें तो दो-दो साल का होता है, एक-एक साल का होता है, तो उतने महीने के लिए आपका ईसीएस मैंडेट किया जाता है कि उतने महीने तक आपके बैंक में एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है जो हर महीने आपके बैंक खाते से वो पैसे डिडक्ट कर लेगा। अगर ये तीनों चीज़ अगर आप नहीं कर पाते तो उसके रिगार्डिंग ही बैंक एक्शन लेता है। अगर आपका चेक बाउंस हुआ है तो सेक्शन 138, और यहाँ पर अगर आप इलेक्ट्रॉनिक मोड में बाउंस करते हो तो यहाँ पे सेक्शन 25 ए के तहत कंप्लेन रजिस्टर कराया जाता है। हालांकि दोनों कंप्लेन एक ही है। हालांकि देखा जाए तो हमारे पास जितने भी कंप्लेन रजिस्टर किए जाते हैं सेक्शन 138 के तहत या सेक्शन 25 ए के तहत, ये दोनों का मूलतः मकसद यही है। और सज़ा भी दोनों की बात की जाए तो इसमें दो साल तक का सज़ा हो सकता है और 100 परसेंट पेनल्टीज लगते हैं। कहने का मतलब है अगर आपने 10 लाख का लोन लिया है तो आपको 20 लाख तक का पेनल्टीज लगाया जा सकता है। पर आज तक मेरे देखने में किसी को सज़ा हुई नहीं है। अगर आपका मामला 50 लाख से कम है तो ये बहुत कम चांसेस है कि आपको सज़ा सुनाई जाए, क्योंकि यहाँ पे समझौता होता है। अगर आप पे कंप्लेन रजिस्टर भी किया गया है तो आपको एज अ पेनल्टीज पे करने पड़ते हैं और इस पे समझौता संभव है और आज तक समझौता ही होता है।
तो अगर कोई भी बैंक एनबीएफसी कंपनी अगर आपको बोल रहा है कि अगर आप उसकी ईएमआई को नहीं पे कर पा रहे हो तो आपको जेल हो सकती है, तो सबसे पहले नहीं हो सकती। और आरबीआई ये बोलता है कि सबसे पहले अगर कोई कस्टमर अगर आपकी ईएमआई को नहीं पे कर पाता तो आप छः महीने तक उसको एब्जॉर्व करो, उनसे बात करो, उनकी समस्याओं को सुनो। अगर छः महीने के बाद भी अगर आपको लगता है जो ये कस्टमर है जो ईएमआई नहीं पे कर रहा है, इसका इंटेंशन गलत है, इसके पास इनकम सोर्स है, इसके पास सभी फैसिलिटीज़ होने के बावजूद भी अगर आपको ये पैसे नहीं दे रही है, तब जाके आप पे कोई भी कंप्लेन रजिस्टर किया जा सकता है, आपको एज अ विलफुल डिफ़ॉल्टर देखा जाएगा, तब जाके कहीं आप पे सेक्शन 138 का केस होता है। अगर छः महीने से पहले अगर आप बैंक को एंटरटेन कर रहे हो, बैंक को सही से जवाब दे रहे हो, अपने सही रीज़न बता रहे हो कि हम आपको ईएमआई क्यों नहीं दे पा रहे हैं, तो आपके ऊपर कोई भी कंप्लेन रजिस्टर नहीं किया जाएगा।